नमस्कार में हो पंडे संतोष्णा बार्दवाज आज मैं आपको दोस्युक्त मस्तिश रिखा के बारें बता रहा हूँ एक ऐसी मस्तिश रिखा जो अचानक मुड़ जाए और धलान लिएवे हो मोड लिएवे हो को दोस्युक्त कहलाती है कि आज मैं आपको बता रहा हूं कि वह एक ऐसी मस्तिश रिखा है जो जंजीर नुमा होती है कि दीपों से मिलकर बनी होती है इसके दो इससे मैं आपको बताऊंगा यह पहला हिस्सा और यह बात का हिस्सा तो पहली बात तो यह है कि यह अशुक्चन्न है यह दीपों से बनी होती है इसकी वजह से ध्यान केंदित नहीं कर पाता जा तक गुस्ता आता है उसके विवान में कडूरता होती है चिर्चड़ा होता है उसके अंदर चिंता नाराजगी बेचैनी भरी होती है शकायत करेगा बात-बात पर मनोदशा आइस्थिर होगी अपने मन मस्तिष्पे काबू नहीं रख पाएगा वैसे काम जिम्मेदारी से करेगा मगर फिर भी उसको अपने स्वहाब की वेज़े से मानेता नहीं मिल पाएगी वह बुद्धिमान हो सकता है और साप बोलने वाला भी हो सकता है ऐसे लोग ठोकर खाने के बाद भी अपने आपको सभाल नहीं पाते हैं जिद्धी होते हैं हटीले होते हैं अब मस्त्ष रेखा जंजीर नमा हो जीवन रेखा टूटी हुई हो इस प्रगा जीवन रेखा टूटी हुई हो भाग्य रेखा मोटी हो तो क्या होगा और बुद्ध की उंगली मुड़ी हुई हो टेड़ी हो ऐसा जातक धोके बाजी से प्रात की वस्तों को लोटाने का प्रयास नहीं करता कभी वाइदा नहीं नहीं भाता और ऐसे आदमीक सा सम्मंद रखना घाटक होता है उसके तंत्रिका तंत्र में दोश होगा बहुत सोर्ज उचा करने वाला होगा और उसके अंदर मानसिक व्यथा भी संभग है चोड लग जाएगी घायल हो जाएगा तो पूझा बाट करने बैठ जाएगा यह निश्चत वह वाइदा नहीं नभाएगा तो करप्या ऐसे लोगों से दूरी बना के रखें अब मस्ति शेखा जंजीर नुवा है इसका पहले भाग की बात करेंगे यह वाला भागम उसकी बात करेंगे जातक को झान लघान लगाने परिशान यह तक उसके विचारों में तारतम्य की कमी होगी कभी दो बहुत ज़ादा तर्क कंग बात करेंगा कभी बिलकूर्टी बात करेंगा तर्क वहिंग कटोड़ता होगी इवार में च्छडड़ाओए जल्दी नाराज होने वाला होगा दिमाग और अपने कार गुजारी कामों को पर काबू नहीं रख पाएगा बुद्धिमान मेहंती होने के बावजूद उसको माननेता नहीं मिलेगी वैं अपनी बड़ाई खुद करेगा साब बोलने वाला होगा हटिले सहाव का होगा अब मैं लेता हूँ चौथा केस मस्तिष रेखा का दूसरा भाग यह जंजीर नमा है यह वाला इससा जंजीर नमा है जातक को सर्दाद रहेगा पेट की खराबी रहेगी कमाई से ज़्यादा खर्च करेगा बचत का अभाव होगा और इसी काल में जीवन रेखा में भी खराबी हुई यानि यहां पर कट्स लगे हुए ब्रेक हुए दीप हुआ दबा हुआ लाल काला दबा हुआ तो ऐसे व्यक्ति को इसी समय पर गंबीर बिमारी हो सकती है तनाव हो सकता है और चिंदाए हो सकती है पांचवा केस है जंजीर नुमा मस्तिष रेखा और रेखाएं जो हैं वो लाली लिये हुए हैं लालंग लिये हुए हैं खराब हैं तो यह खारी जो है मैं इसके बारे जो बात कर रहा हूं वो बुद्ध और सूर्य के बीच में जो यह स्थान है यहां पर अगर खराबी है यानि इस उम्मर में अंद्र एखाओं में खराबी दिखाए लेती है तो जातक को सिरदर्द होगा आखों में खराबी होगी आनुमाशिक बिमारिया होगी अगर यह लक्षण किसी इस्त्री के हाथ में है तो उसके अनेक बच्चे होगे और उसको कई बार गर्पात भी होगा छटा किस ले रहा हूं जंजीर नुमा मस्तिष रेखा अंगुठे और अंगुली के बीच में यहां पर न्यून कोण बनेगा यानि लेस दन नाइन्टी डिक्री यह कोण बनेगा लेस दन नाइन्टी डिक्री न्यून कोण बनेगा तो ऐसे स्थिति में जातक को हाँ एक चीज़ों रहे गई मस्तिष रेखा और जीवन रेखा का जोड़ भी लंबा होगा जैसे यह है तो यह लगबक एक इंच के करीब होगा यह जोड़ तो ऐसे स्थिति में जातक के अब मिर्गी होगी व्यंग्र होगा हाथ कटोर होने पर तो ऐसा होगा ही होगा कि सात्मा किस लेते हैं कि जंजीर नुमा मस्तुष रेखा है और जीवन देखा अपूर्ण है पूरी नहीं जीवन देखा आप देख लेए जीवन देखा पूरी नहीं यहां भल भी रुख सकती है और यह तहीं पर भी रुक सकती है मगर पूरा नहीं कर पा रही है अपना रास्ता कि ऐसे जाता और ऊसे बच्रों की शरीव मनें तूमर गांठे पाई जाएंगी दिमाग में होती है , याथ क्यांसर हो सकता है जिगर ख्राब हो सकता है उसको रुक रुक कर भुखार होगा बवासिर्ग बिमारी हो सकती है मिर्गी हो सकती है शरीर कपकपाएगा एकदम स्पन्दान होगा पल्स पल्पिटिशन होगा और नाड़ी ठड़केगी यह यहां देखेंगे हाथ हाथ पड़कता दिखाई देगा आठ्मा केस है जंजीर नुवा मस्तिक श्रेखा होगी अपूर्ण जीवन नेखा और हाथ धीला यह बिलकुल लुंज मंच ऐसे जाता को तपिदी की बिमारी हो सकती है नौवा केस जो है जंजीर नुवा मस्तिक श्रेखा होगी जीवन नेखा आखीर में पतली होगी अब इसका प्रहाब क्या है जैसे यह अपूर्ण जीवन देखाती उसके समानी इसका प्रहाब है यहां से जीवन देखा पतली होती चली गई तो ऐसे जातकों के फैबड़ों में फुस्फुस माने फैबड़ों में शोत पानी की मेंवारी हो जाती है मैंने एक बहिला का हाँ देखा है उसके हाट में जीवन देखा शुरू में तो अच्छी गहरा ही लिए हुए है और उसके बाद शीज बैड रिड़न नाव जिसने पैए यह रिखा पतली होती चली गई जैसे कि नहर में पानी सूखता चला जाता नदी में पानी शूखता चला जाता है तो मैंने आपको बदाई अशुरू चन्न है नमस्का बहुत जल्दी फिर मिलेंगे अगले अध्याएं के साथ